नमस्कार मैं संदोष चोहान अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूं आज हम बनाने जा रहे हैं छोले जो कि भटूरे और पूरी के साथ खाय जाते हैं इन छोलों में मार्किट जैसा टेस्ट कैसे आता है वो मैं अपनी इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूं कुछ काच जो दलेगा उसके बाद मैंने पीसा है अर टमाटर लिये है मैंने चार पांच जिनके मैंने पीस लिया है और हरी ह動画 लिये हैं कि अप्रिय पीज लिये है ने भाख फाल्ट्र हार्मृ रहे और हैं हरी मिर्च लियरों' ढ़ने कुछ गुलाब्त की पत्यान यहां अपको मसाले के अषा दूकानसे असानी से आसानमिल जाएंगी। चारो मसाले मैंने लिया है हल्दी नमक मिर्च और धनिया। और कुछ मैंने खड़े मसाले लिये हैं, इसमें काली मिर्च, छोटी लायची, मोटी लायची और लॉंग है, और इसमें मैंने लिये हैं दो छोटे टुकडों में दालचीनी, और इसमें लिया है गरम मसाला, गरम मसाला इसमें आधा चमची डलेगा, तेज पत्ते के टुकड जो कि छोलों के उबालने में डाली जाएगी जिससे कि रंग एक तो काला आता है और दूसरा टेस्ट बहुत अच्छा आता है अब छोले कुकर में डाल देंगे उसके बाद आधा चमच नमक डालेंगे नमक दो बार यूज होगा बनाते समय भी डलेगा और इसमें हमने धो के अच्छी तरह से इनको धोलिया था और इन पत्यों को डालेंगे गुलाब के पत्यों को और दो ग्लास पानी लगबक 500 ml के आसपास इसमें पानी डलेगा और इसमें डालेंगे हम एक टेबल स्पून घी अब एक हम कपड़ा लेंगे चौकोर और उसको कपड़े को मैंने इस तरह से और इसी का एक कड़ा काटके पत्ला सा और मैंने उसको ऐसे करके बान दिया है ताकि जो चाय पत्ती है वो किसी भी तरह खुलने ना पाए यह बहुत आपने केरफुली करना है क्योंकि चाय पत्ती चोलों में उबालते समय खुलनी नहीं चाहिए और गाठ आपन करते हैं कुकर में हम जो मीडियम फ्लेम है मीडियम फ्लेम पे पांस सीटिया लगाएंगे तो आसानी से छोले हमारे स्वाफ्ट हो जाएंगे अब एक पैन में हम एक चमश तेल डालेंगे और उसके बाद हम खड़े मसाले डालेंगे दो-3 लॉंग है काली मिर्च है और दा इसमें डालेंगे लसन अद्रक का पेस्ट इनको हलका सा भून लेंगे फिर इसमें हम लसन अद्रक का पेस्ट डालेंगे लसन अद्रक का पेस्ट एक चमश लिया है मैंने इसके बाद हम जो जबी हलका सा भुन जाएगा थोड़ा सा फिर हम इसमें जो मसाले हैं चारों मसाले डालेंगे हल्दी नमक मिर्च और धनिया यहां पर हल्दी में थोड़ी कम ही यूज कर रही हूं क्योंकि हम छोले थोड़े काला पन लिए हुए चोले बना रहे हैं और नमक दो बार यूज होगा तो इसलिए ध्यान पूर्वक डालेगा एक छोलों को अबालते समें डाला है और एक यह म अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा मसाला तो यहां बद घूंग अच्छी तरह से मिक्स कर दिया उसके बाद अब ही इसमें टमाटर डालेंगे क्योंकि प्याज हमारे पके हुए थे तो उन्हें पकाने की जुरत नहीं थी हरी मिर्च डालेंगे हरी मिर्च में तेल में नहीं डालती हूं क्योंकि तेल में डालने के बाद उसमें जो सब्जी का टेस्ट सब्जी में जो टेस्ट है वो मतला ज्यादा अच्छा नहीं आता औ अब इसको कवर कर देंगे लिड को और इत्दर हम कुकर का अपना देखेंगे प्रैसर हमारा निकल चुका है खतम हो गया इसका अब इसमें जो हमने चाय पती पोटली बना के डाली थी उसे निकाल लेंगे और आप देख पा रहे होंगे वीडियो में छोलों का रंग काला आय क्योंकि इसका जो टेस्ट है और कलर है वो बहुत अच्छा आता है एक बार आप इस तरह से चोले बना लेंगे तो मार्किट के कभी नहीं खाएंगे आप अब इसमें यह हम पानी डाल देंगे जो हमारा कलर निकला था अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अब यह हमारे छोले चेक कर सकते हम कि हमारे छोले अच्छी तरह से पक गए है और जो यह गुलाब की पतिया है वो अच्छी तरह से घुल गई है इसमें मसाला हमारा इधर पक चुका है अब हम इसको थोड़ा सा हिला के और इसमें हम अपने जो छोले हैं वो डाल देंगे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, मसाला अच्छी तरह से मिल जाए मसाले को अच्छी तरह से मिल जाँ अगर आप इसमें गाडा खाना चाहें तो इसमें पानी ना डाले और अगर आप थोड़ा सा मतल़ा पतला करके खाना चाहें तो इसमें पानी डाल सकते हैं अब अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला कसूरी मिथी और छोले मसाला कसूरी मिथी को आप धो लीजेगा क्योंकि इसमें मार्किट की है किरक आ सकती है इसलिए धोकर ही डालना जो छोले हमारे हैं अच्छी तरह से पक्चुके हैं आप देख रहे होंगे कि इसमें मतलब अच्छे बने हैं इसमें ज्यादा ना पतले हैं और ना ही गाड़े हैं इसी तरह से भटूरे के साथ खाये जाते हैं और मेरे चैनल में भटूरे की रेसिपी है वो जरूर देखी गया और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह की रेसीपीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फीडबेक दीजिएगा आपके फीडबेक का इंतजार रहेगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद